Hello friends, welcome back to EduMantra. This is Arya. आज हम देखने वाले हैं टेंथ स्टैंडर्ड का सेकंड चैप्टर डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का, that is federalism. हमने पावर शेयरिंग देखा था, उसमें काफ़ी सारे कंसेप्ट्स हमने सीखे थे। अभी federalism जो चैप्टर है ये काफ़ी बेसिक है, इसके बहुत से कंसेप्ट्स आपको ऑलरेडी पता है, बस उस कंसेप्ट को एक नया नाम दिया गया है, तो ये समझना बहुत ज़्यादा इजी है। इसमें हम पूरा चैप्टर क्लियर, क्लियर करने वाले हैं आपके लिए, जिसमें एक्सप्लेनेशन भी होगा, उसके साथ साथ क्वेश्चंस भी होंगे जिसके आंसर्स इस पीपीटी में होंगे। तो आप इस पीपीटी को नोट्स की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Okay, so I hope you find it useful and helpful. So let us begin. What is federalism? तो देखो, चैप्टर का जो टॉपिक है वो क्या है वो तो हमें पता करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। सो federalism ये वर्ड क्या है, ठीक है। उधर बढ़ने से पहले मैं एक बहुत ज़्यादा सिंपल चीज़ बता देती हूँ आपको। इंडिया में एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, फिर बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स है और फिर लोकल गवर्नमेंट्स है, राइट। सेंट्रल गवर्नमेंट एक ही है, स्टेट गवर्नमेंट्स बहुत सारे हैं, लोकल गवर्नमेंट्स भी बहुत सारे हैं। जो सेंट्रल गवर्नमेंट में है वो कहाँ है? वो है दिल्ली में, ठीक है। We know the parliament of India, वो दिल्ली में है। तो ये जो है ये तीन टायर ऑफ गवर्नमेंट है, तीन लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, जहाँ पे सेंट्रल सबसे ऊपर है, उसके नीचे स्टेट आता है और उसके नीचे आता है लोकल गवर्नमेंट, माने डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, ये सब देखो, ठीक है। सो अभी हम देखते हैं federalism का मतलब। Federalism is a system of government in which the power is divided between a central authority, जो हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट है जो दिल्ली में है, and various constituent units of it of the country, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स क्या है? ये स्टेट्स है, ठीक है। स्टेट्स को कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स कहा गया है। Usually federation has two levels of government. तो इस फेडरेशन में जो लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट इम्पॉर्टेंट होते हैं वो होते हैं the central government and the state government. Okay, so I hope you understand. मतलब अभी देखो, पावर है, कुछ पावर्स जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को है, कुछ पावर्स जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को है। तो अब हमें क्या देखना है कि वो पावर डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया है। मतलब जिस कंट्री में दो तरह के गवर्नमेंट्स है, जहाँ पे एक सेंटर है और बहुत सारे स्टेट्स है, उसको federalism बोलते हैं, जहाँ पे डिवीजन ऑफ पावर होता है, ठीक है।
Unitary form of government. In unitary system either there is one level of government or the sub units are. अब देखो मैं आपको बताती हूँ, मैंने क्या बोला, India में सेंटर है और स्टेट है, ठीक है। तो इसको हमने बोल दिया कि federalism है क्योंकि यहाँ पे डिवीजन ऑफ पावर है। लेकिन Unitary Form of Government में क्या होता है, या तो एक ही यूनिट है या तो अगर दो यूनिट है, ठीक है मैं वापस बना लूँ, या तो एक यूनिट है, ठीक है ये एक है, या तो अगर दो यूनिट्स है तो ये जो सेंट्रल यूनिट है जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये ये जो इंफीरियर यूनिट है this has to be subordinate. देखो यहाँ पे सबऑर्डिनेट टू दिस यूनिट, मतलब ये जो बोलेगा वही इसको करना पड़ेगा। तो डिवीजन ऑफ पावर किधर है, यहाँ पे no power is being divided, इसको सबऑर्डिनेट कर दिया गया है। माने बस इसमें जो, जो यूनिटरी सिस्टम मतलब जो ऊपर लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो जो बोलेगा वैसा ही होगा। तो this is not federalism, this is unitary form of government. Okay, features of federalism. देखो अभी ये ऐसे ही होता है, पहले हमने federalism का मतलब समझा, फिर हमने federalism का opposite unitary form of government होता है वो समझा। अब हम समझने वाले हैं ये federalism के फीचर्स क्या-क्या होते हैं, ठीक है। There are two or more levels of government. देखो उनको टायर्स भी बोलते हैं। टू और मोर क्यों बोला है, क्योंकि मैंने आपको बोला India में सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है और लोकल गवर्नमेंट है, तो दो तो होने ही चाहिए। जहाँ पे दो लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट है वहीं पे federalism होगा, मिनिमम टू, ठीक है। Different tiers of government govern the same citizens, but each tier has its own jurisdiction in specific matters of legislation, taxation and administration. देखो दो या उससे ज़्यादा लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होते हैं और वो India, इंडियंस को ही रूल कर रहे हैं। देखो महाराष्ट्र स्टेट का सीएम जो है he rules the people of Maharashtra, Gujarat CM है he will rule the people of Gujarat. But what we know is ये सब पीपल कौन है, इंडियंस ही तो है, सेम सिटीजन्स है ना। पर ज्यूरिसडिक्शन क्या हो जाता है कि एक का ज्यूरिसडिक्शन है वो महाराष्ट्र के टेरिटरी में है, दूसरे का ज्यूरिसडिक्शन है वो गुजरात के टेरिटरी में है। माने ज्यूरिसडिक्शन क्या होता है कि वो उसका रूल करने का कैपेसिटी कहाँ तक है, उसका ज्यूरिसडिक्शन कितना है, ठीक है। The jurisdictions of respective levels or tiers of government are specified in the constitution.
देखो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो longest written constitution in the world है, तो हर चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन में एकदम डिटेल में लिखी गई है। So the existence and authority of each tier of the government is constitutionally guaranteed. इसका मतलब क्या है कि द गवर्नमेंट जो एग्जिस्ट कर रहा है, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, ये जो एग्जिस्टेंस है गवर्नमेंट्स का और किसको कितना अथॉरिटी है। देखो सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा अथॉरिटी है स्टेट गवर्नमेंट से, तो ये किसने डिसाइड किया? ये कॉन्स्टिट्यूशन ने डिसाइड किया। तो everything is guaranteed by the constitution, मतलब इसमें कुछ भी इलीगल नहीं है, ठीक है। This is how constitution has decided India to be governed. Okay, so हम फीचर्स देख रहे हैं, तो ये एक दो तीन ऐसे देखो यहाँ जैसे नए नए शुरू हो रहे हैं, तो आप इन पॉइंट्स इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। Let's move on. The fundamental provisions of the constitution can not be unilaterally changed, very important. देखो हमें कितने फंडामेंटल राइट्स है, we have six fundamental rights. जो मेन राइट्स है वो छः हैं। तो जो फंडामेंटल प्रोविजंस है कॉन्स्टिट्यूशन में, देखो हमें फंडामेंटल राइट्स भी कॉन्स्टिट्यूशन ने गारंटी किया है, वो हमने खुद से बनाए नहीं है। तो ये जो फंडामेंटल राइट्स के प्रोविजंस है, अगर किसी को कोई फंडामेंटल राइट में कोई चेंज लाना है तो यूनिलैटरली मतलब अकेले, ठीक है, यूनिलैटरली मतलब अकेले, कोई भी वो चीज़ अकेले चेंज नहीं कर सकता, उसको अमेंडमेंट नहीं दे सकता अकेले कॉन्स्टिट्यूशन में। उसको अगर बदलना है तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट भी चाहिए, ठीक है, सब लोग चाहिए जिनका कंसेंट हो। कंसेंट मतलब जो मान्यता होती है वो हर एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट की होनी चाहिए, तभी जाके फंडामेंटल प्रोविजंस चेंज होते हैं, ठीक है। कोर्ट्स क्या है? कोर्ट्स मतलब जुडिशरी ऑफ इंडिया है, have the power to interpret the constitution and powers of different level of government. Court decide कर सकता है कि डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट को क्या पावर है। Okay, the highest court acts as an umpire. Highest court कौन सा है हमारा? सुप्रीम कोर्ट है। कहाँ पे है ये कोर्ट? दिल्ली में है। The highest court acts as an umpire if disputes arise between different levels of government in the exercise of their respective power. देखो अभी एक स्टेट गवर्नमेंट एक पावर को एक्सरसाइज करना चाह रही है, पर वो एक्चुअली स्टेट गवर्नमेंट की पावर नहीं है, तो ये स्टेट गवर्नमेंट को कौन बताएगा? वो है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, या फिर judiciary of India, high court भी हो सकता है। Next, ये फीचर्स ऑफ federalism ही है जो कंटिन्यू होते आ रहे हैं। Okay, sources of revenue of for each level of government are clearly specified to ensure financial autonomy. मतलब देखो, कभी भी स्टेट गवर्नमेंट को कुछ नया प्रोजेक्ट करना है या कुछ करना है तो हर बार वो जाके सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसे नहीं मांगते बैठेगा, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट को खुद की एक रिस्पेक्ट है, तो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी मतलब उसका फाइनेंशियल ताकत होने के लिए उसके फाइनेंशियल कंडीशंस या जितने भी रेवेन्यू, मतलब जितना भी पैसा गवर्नमेंट एक स्टेट गवर्नमेंट को देगा वो सब अच्छे से स्पेसिफाई किया कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसकी वजह से हर एक स्टेट के पास इनफ पैसे हो कि उसको अगर कुछ नया अपने स्टेट में अच्छा सुधार करना है तो वो कर पाए। The federal system does has dual objectives. देखो अभी ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, हमने डेफिनेशन पढ़ा, हम फीचर्स पढ़ रहे हैं, लेकिन उसका ऑब्जेक्टिव क्या है? आप बोलोगे कि एक पूरा कंट्री है, एक ही लेवल पे गवर्नमेंट रख देते, सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट रखते, क्यों चाहिए दो तीन स्टेट, उनके और खर्चे बढ़ जाते हैं और ज़्यादा मेंबर्स आ जाते हैं, ऐसे सब क्यों चाहिए, उससे अच्छा एक ही इंसान को रूल करने देते हैं। But my friend, this is democracy, और डेमोक्रेसी में participation of people is most important. Okay, to safeguard and promote unity of the country, ठीक है। यूनिटी ऑफ द कंट्री मतलब अभी हर किसी को जब चांस मिलता है पार्ट लेने का कंट्री के फाइनेंशियल पॉलिटिकल मैटर्स में, देखो हर कोई इंसान कैसे पार्ट लेता है, थ्रू इलेक्शंस। तो इससे क्या होता है, I am sorry, through elections, okay. तो इससे क्या होता है कि यूनिटी बढ़ जाती है, क्योंकि हर किसी को इक्वल राइट मिलता है। एकोमोडेट रीजनल डाइवर्सिटी, India में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, India is a diverse country, तो वो डाइवर्सिटी को बनाए रखने के लिए, उनको डाइवर्स लोगों को भी एक रूफ के अंडर लाने के लिए federalism बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Okay, the exact balance of power between the state and the between the central and the state government varies from one federation to another. देखो अब आप सोचोगे कि कौन से फेडरेशन के टाइप में सेंट्रल गवर्नमेंट पावरफुल है, किसी में स्टेट गवर्नमेंट पावरफुल है, तो क्या कौन सा स्टेट कैसे फॉर्म हुआ है, द फॉर्मेशन जो है वो इम्पोर्टेंट है। उसके हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट कहाँ पे पावरफुल है और स्टेट गवर्नमेंट कहाँ पे पावरफुल है, ठीक है। तो there are two kinds of routes, routes मतलब रास्ते, through which federations have been formed. The first route involves independent states, जैसे कि United United States of America, coming together on their own to form a bigger unit so that pooling sovereignty and retaining identity they can increase their security. Sovereignty मतलब हमारा डिसीजंस खुद लेना, कोई और हमारे मैटर्स में टांग नहीं अड़ाना। लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स के जो स्टेट्स है उन्होंने क्या किया कि ठीक है, हमें हमारी सोवरेनिटी नहीं चाहिए, हमें देखो आइडेंटिटी है, यूनाइटेड स्टेट्स में जितने भी स्टेट्स हैं सबकी अलग अलग आइडेंटिटी थी, पर उन्होंने क्या किया कि उनको ना सोवरेनिटी चाहिए ना आइडेंटिटी चाहिए, उन्होंने सब स्टेट्स एक साथ आ गए और उन्होंने नाम दिया एक कंट्री का जिसका नाम है United States of America, that is USA। और उन्होंने ये क्यों किया? ताकि उनके सिक्योरिटी बढ़ जाए। यूएस की आर्मी वर्ल्ड वर्ल्ड्स BEST आर्मी है, all of us know that, ठीक है। So this type of coming together federations include USA, Switzerland, Australia. देखो स्विट्ज़रलैंड काफ़ी छोटी कंट्री है, लेकिन United States of America is the best example for us to remember कि कमिंग टुगेदर फेडरेशन कैसे फॉर्म हुआ था। The second route is where the large country, देखो अभी यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टेट्स थे, राइट, लेकिन कुछ ऐसा हो सकता है कि कंट्री ही बहुत बड़ी है तो उस कंट्री को स्टेट्स में डिवाइड करना पड़ता है। जैसे इंडिया को स्टेट्स में डिवाइड किया गया था post independence on the basis of language, ठीक है। Decides uh, to divide its power between the constituent states and the national government. India, Spain and Belgium are examples. देखो इंडिया, स्पेन, बेल्जियम हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, are examples of holding together federation. मतलब एक बहुत ज़्यादा बड़ा कंट्री है, जैसे कि एज लार्ज एज इंडिया, उस कंट्री को जब हम छोटे छोटे कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स में डिवाइड कर देते हैं और उन कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स को नाम देते हैं स्टेट्स, तो इसको बोलते हैं holding together federation. No, three fold distribution of legislative power between the central and state government. देखो अभी हमने फेडरेशन कैसे फॉर्म होता है देख लिया है, क्या होता है देख लिया है, उसके फीचर्स क्या होते हैं देख लिया है। अब हम देखेंगे कि लेजिस्लेटिव पावर मतलब किसको कितना पावर है। मैंने आपको पहले से बोलती आई हूँ कि सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट है, लेकिन उन दोनों में किसको क्या पावर है वो कॉन्स्टिट्यूशन डिसाइड करेगा। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने डिसाइड क्या किया है वो अब हम यहाँ पे देखेंगे। देखो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में आपको एक हमेशा एक स्टोरी लाइन अपने दिमाग में चालू रखनी है कि भैया क्या क्या है, क्या कैसे होगा, तो आपको हमेशा समझता आएगा। देखो इस स्टोरी लाइन में हमने सब पढ़ा कि दो लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट है, उनको टायर्स भी बोलते हैं, उनके जो पावर्स है वो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे गए हैं, और अब हम पढ़ने वाले हैं वो लिखे हुए powers. Okay, Union list includes subject of national importance such as defense of the country, foreign affairs, banking, communications and currency. देखो तो यहाँ पे तीन तरह के लिस्ट होते हैं।
लिस्ट मतलब देखो हम कहीं बाहर जाते हैं शॉपिंग करने तो कई बार हम एक लिस्ट बना लेते हैं कि हमें क्या-क्या चाहिए। ओके, तो यहाँ पे भी तीन तरह के लिस्ट है, एक है यूनियन लिस्ट, एक है State List और एक है Concurrent list. तो अब हम यहाँ पे देख रहे हैं यूनियन लिस्ट को। इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं वो है defence of the country, foreign affairs, banking, communications, currency. You have to remember the subjects of each list. The union government alone can make laws relating to the subjects. देखो यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स हैं उनके रिगार्डिंग अगर कोई लॉ बनाना है, देखो फॉर एग्जांपल बैंकिंग के रिलेटेड, अ, डीमोनेटाइजेशन ऑफ नोट्स हुआ था, वो डिसीजन किसका था? वो नरेंद्र मोदी के गवर्नमेंट का था और नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट सेंट्रल लेवल पे है, ठीक है। So only the union government can make the laws regarding union list, ठीक है। State list contains the subject of state and local importance, जैसे पुलिस है, ट्रेड है, कॉमर्स है, एग्रीकल्चर। देखो अभी, अ, अमूल फैक्ट्री जो है वो गुजरात में, तो वो गुजरात के ट्रेड और कॉमर्स का, अ, क्वेश्चन हो गया, उसमें महाराष्ट्र दखलंदाजी नहीं देगा, ठीक है। तो हर एक स्टेट अपना अपना ये सब चीज़ें देखते, this too you have to remember. The state governments alone can make laws relating to subjects mentioned in the state list. देखो अभी, अ, गुजरात में मैंने जैसे बोला अमूल की बहुत बड़ी फैक्ट्री है, उसके रिगार्डिंग दिल्ली में बैठा हुआ कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का इंसान कुछ कमेंट नहीं कर सकता है, उसमें कुछ डिसीजन नहीं ले सकता है, क्योंकि वो गुजरात State List के, अ, सब्जेक्ट्स के अंडर आता है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो गुजरात स्टेट को है, ठीक है। So this is the subjects which are, which are there mentioned in the state list. Fine, let us move on to concurrent list. देखो अभी जो सब्जेक्ट्स कॉमन इंटरेस्ट के होते हैं, कुछ चीज़ें होती है जो स्टेट के लिए भी बेनिफिशियल होती है और यूनियन गवर्नमेंट मतलब central government, see union and central government is one and the same, दोनों के लिए इम्पोर्टेंस की होती है, वो है एजुकेशन। कोई भी स्टेट क्यों ना हो, बच्चों को एजुकेशन राइट टाइम पे मिलना ही चाहिए। इंडिया में ग्रीनरी है तो forest, the trade unions, marriage तो अभी कोई भी स्टेट का इंसान क्यों ना हो शादी तो करता है, एडॉप्शन, सक्सेशन एक्सेट्रा। तो जो चीज़ें दोनों सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट देख सकती हैं उसको डाला गया है कॉन्करेंट, Concurrent list के अंडर, ठीक है। Both union as well as the state governments can make laws on the subjects mentioned in this list. If their laws conflict with each other, देखो कभी-कभी हो सकता है कि State List कुछ बोल रहा है, सॉरी स्टेट गवर्नमेंट कुछ बोल रहा है, लेकिन यूनियन गवर्नमेंट कुछ और ही बोल रहा है। ऐसा हुआ तो क्योंकि यूनियन गवर्नमेंट सेंटर पे है, यूनियन गवर्नमेंट ज़्यादा पावरफुल है, इसके लिए जो यूनियन बोल रहा है उसका डिसीजन विल प्रिवेल, मतलब उसके डिसीजन को कंसिडर किया जाएगा और वही इनैक्ट होगा। देखो अभी federalism practice कैसे किया जा रहा है, हम इंडिया की बात कर रहे हैं यहाँ पे कि ठीक है दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट्स में डिवाइड कर दिया, स्टेट्स, एक बड़े कंट्री को बहुत सारे स्टेट्स में डिवाइड कर दिया, लेकिन ये चल कैसे रहा है, ये प्रैक्टिकलिटी में कैसे चल रहा है, ये अब हम देखेंगे। If the federal experiment has succeeded in India, it is not merely because of the clearly laid out constitutional provisions. देखो कॉन्स्टिट्यूशन में एक चीज़ लिख दी, इसका मतलब ये नहीं कि वो हमेशा अमल में सही तरीके से आएगी। वो सही से प्रैक्टिस करने के लिए सही तरह के लोग चाहिए और बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं, ठीक है। The real success of federalism in India can be attributed to the nature of democratic politics in our country. देखो यहाँ से हम मेन डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स अच्छे से समझना चालू करेंगे, ठीक है। तो नेचर ऑफ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स क्या है हमारे कंट्री में। Linguistic States, देखो 1947 के बाद 1947 में हमें इंडिपेंडेंस मिला। आई एम सॉरी अच्छे से ये टाइप नहीं हो रहा है। 1947 में जब हमें इंडिपेंडेंस मिला उसके बाद एक बहुत बड़े टेरिटरी इंडिया को अलग-अलग स्टेट्स में डिवाइड किया गया और वो स्टेट्स को लैंग्वेज के बेसिस पे डिवाइड किया। मतलब अभी Gujarati speaking people got Gujarat, Marathi speaking people got Maharashtra, Kannada speaking people got Karnataka, Malayali speaking people got Kerala और नॉर्थ के भी Punjabi speaking people got Punjab. ऐसे बहुत सारे स्टेट्स हो गए जो लिंग्विस्टिक बेसिस, लिंग्विस्टिक मतलब on the basis of language, ठीक है। The creation of linguistic states was the first and major test for democratic politics in our country. Many old states have vanished and many new states have been created. देखो अभी रिसेंटली तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, दो आंध्र प्रदेश को तेलंगाना में और आंध्र प्रदेश में डिवाइड कर दिया गया। उसके साथ साथ जम्मू एंड कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, ठीक है। In 1947, the boundaries of several old states of India were changed in order to create new states. अभी ऐसे तो है नहीं कि 1947 के पहले कोई स्टेट ही नहीं था, तभी भी कोई स्टेट रह सकता है, लेकिन उसके बाउंड्रीज को बदल दिया गया ताकि नए स्टेट्स बना सके।
In 1947, the boundary, I'm sorry, this was done to ensure that the people who spoke same language lived in the same state. Some states were created not on the basis of language but to recognize differences based on culture, ethnicity or geography. This includes states like Nagaland, Uttarakhand and Jharkhand. देखो, झारखंड एक बिहार का ही पार्ट था, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश का पार्ट था। ये सब स्टेट्स को अलग बनाया गया क्योंकि उनका कल्चर है, उनका एथनिसिटी है, वो अलग है। हर कोई इंसान जो उत्तर प्रदेश में है, हिंदी में बात कर रहा है, वो हर कोई सेम नहीं है, कुछ लोग उनसे अलग है, इसलिए उत्तराखंड अलग कर दिया गया है और उत्तर प्रदेश अलग कर दिया गया है। Language policy. Our constitution did not give the status of national language to any one language. देखो, हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि नेशनल लैंग्वेज बना दिया गया था, अ, श्रीलंका में सिन्हाला को, ठीक है। तो इंडिया में नेशनल लैंग्वेज ऐसा किसी लैंग्वेज को नहीं बनाया गया था, लेकिन Hindi was identified as the official language. क्यों? क्योंकि 40% ऑफ इंडियंस की मदर टंग हिंदी है, नॉर्थ में काफ़ी सारे लोग हिंदी में बात करते हैं। तो, अ, बहुत सारे सेफगार्ड्स थे टू प्रोटेक्ट अदर लैंग्वेजेस, क्योंकि देखो हिंदी सिर्फ नॉर्थ में बात की जाती है, जो साउथ इंडिया है वहाँ पे अलग-अलग लैंग्वेजेस में बात करते हैं और उनकी हिंदी इतनी फ्लुएंट नहीं होती है। Most of the times they may understand Hindi but they are not able to speak it very properly, ठीक है। तो उनकी लैंग्वेज को सेफगार्ड करने के लिए 21 other languages recognise as set scheduled languages by the constitution. तो अगर कोई सेंट्रल गवर्नमेंट की एग्ज़ाम है उसमें एक कैंडिडेट इसमें से किसी भी लैंग्वेज में पेपर दे सकता है, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन ने रिकग्नाइज की हुई लैंग्वेजेस है। According to the constitution the use of English for official purposes was to stop in 1965। मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से इंडिपेंडेंस के कुछ साल बाद 1965 तक इंग्लिश कहीं भी यूज़ नहीं करनी थी इंडिया में, क्योंकि हिंदी ऑफिशियल लैंग्वेज हो जाती थी। लेकिन जैसे मैंने आपको बोला कि साउथ इंडिया में जो नॉन हिंदी स्पीकर्स थे उन्होंने डिमांड की कि इंग्लिश कंटिन्यू होनी चाहिए, क्योंकि उनको इंग्लिश आती थी, they were fluent in the English language. In Tamil Nadu this movement took a violent form. The central government responded by agreeing to continue. देखो तमिलनाडु में इंग्लिश के लिए वॉयलेंट फॉर्म हुआ, उन्होंने काफ़ी प्रोटेस्ट किया होगा, जिस वजह से इंग्लिश आज भी कंटिन्यू हो रही है। इंग्लिश और हिंदी दोनों ऑफिशियल पर्पसेस के लिए यूज़ हो रहे हैं। हम आज जो पढ़ रहे हैं वो सब भी इंग्लिश में ही, अ, हमारे टेक्स्ट बुक्स है, इंग्लिश मीडियम स्कूल्स ही ज़्यादा आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि इंग्लिश एक वर्ल्ड लैंग्वेज है। हिंदी तो क्या सिर्फ इंडियंस बोलते हैं, इंग्लिश एक पूरी वर्ल्ड लैंग्वेज है जिसकी वजह से उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है। एंड To our surprise, India is one of the most, uh, uh, one of the countries which has most number of people speaking English. तो भले वो टूटी फूटी हो पर है, ठीक है। Central and state relations, I don't know why it's, why it is so compressed, I am sorry for that. Central state relations is one more way in which federation has been strengthened in practice. For a long time, same party ruled both center and states. This meant that the state's government did not exercise their right as an autonomous federal unit. As and when the ruling party at the state level was different, the parties that ruled at the देखो सेंट्रल लेवल पे अगर बीजेपी है पर स्टेट लेवल पे अगर कांग्रेस है, don't understand the mic, BJP है पर स्टेट लेवल पे अगर कांग्रेस है तो कुछ तो इनका तनाव मुछाव होगा ही ना, थोड़ा तो प्रॉब्लम्स होगा ही ना। पर अगर दोनों लेवल पे एक ही गवर्नमेंट है, जैसे दस साल तक कांग्रेस कांग्रेस ही था, तब सब स्मूथली चल रहा था, पर तब जो स्टेट गवर्नमेंट है उसको खुद का पावर नहीं मिला, खुद को ऑटोनॉमी नहीं मिला, क्योंकि वो तो जो सेंटर बोले वैसे ही करते जा रहा था, जिस वजह से अलग-अलग गवर्नमेंट्स होना थोड़ा प्रेफरेबल हो गया। Central government was, would misuse the constitution to dismiss the state governments that were controlled by rival parties. पहले क्या होता था, अगर सेंट्रल, सेंटर में एक गवर्नमेंट है, स्टेट में दूसरा गवर्नमेंट है, तो स्टेट गवर्नमेंट अगर सेंटर के खिलाफ कुछ बोले तो सेंट्रल गवर्नमेंट गलत इस्तेमाल करता था कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस का, जिस प्रोविजन में सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा पावर दिया गया था उसका गलत इस्तेमाल करके स्टेट गवर्नमेंट्स को और नीचे दिखाता था, ठीक है। इससे क्या होता था, federalism का स्पिरिट अंडरमाइन हो जाता था, क्योंकि federalism क्या है, federalism डिवीजन ऑफ पावर है। यहाँ पे अगर पावर ढंग से डिवाइड नहीं हो रहा है तो federalism का स्पिरिट अंडरमाइन होगा, right. All this change significantly after 1990। क्यों? क्योंकि कोएलिशन गवर्नमेंट। अभी देखो एक ही गवर्नमेंट को मेजोरिटी मिला ही नहीं, उससे पहले कांग्रेस एक पार्टी थी जिसको बहुत ज़्यादा मेजोरिटी वोट्स मिलते थे पोस्ट इंडिपेंडेंस, लेकिन फिर जनता दल ऐसे अलग-अलग पार्टीज आते गए जो कांग्रेस के खिलाफ लड़ते थे, उनके वजह से कोएलिशन गवर्नमेंट। अभी देखो महाराष्ट्र स्टेट में अगर आपको पता होगा तीन पार्टीज़ ने को, कोएले, कोएलिशन गवर्नमेंट है, मतलब शिवसेना है, कांग्रेस है और एनसीपी है। So three parties are in coalition government in Maharashtra because no single party could get majority in the state elections. ऐसे ही सेंटर में भी होता है, बीजेपी जो है वो एनडीए है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, उसके अंडर भी बहुत सारे पार्टीज़ है फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया। अकेले बीजेपी ने फुल मेजॉरिटी में इलेक्शंस जीते होते तो भी एनडीए हमेशा साथ में ही लड़ता है। Okay, Decentralization in India. Decentralization क्या होता है? देखो मैंने आपको बताया कि सेंटर मिसयूज्ड इट्स पावर, ठीक है, that is wrong because we are studying federalism. ये डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, यहाँ पे किसी को भी ज़्यादा पावर और किसी को भी कम पावर होना गलत बात है। तो what is decentralization is centre का पावर थोड़ा थोड़ा करके कम करना। डीसेंट्रलाइजेशन, डी मतलब कभी भी कम, ठीक है। When the power is taken away from the central and state governments and given to the local government. देखो यहाँ पे सेंटर के साथ साथ स्टेट भी है और उसको दिया गया है लोकल गवर्नमेंट को। क्यों? क्योंकि अगर आपका एक गांव है, उस गांव में क्या प्रॉब्लम्स है, बिजली नहीं है कि पानी नहीं है। अभी देखो अगर दो गांव है ए और बी, ए में जो प्रॉब्लम है पानी का है, पानी ही नहीं आता है, लोगों को पीने के लिए तक पानी नहीं है। लेकिन बी में क्या है, बी गांव में किसी को भी बिजली नहीं मिलती है, दिन हो रात हो गर्मी हो बरसात कुछ भी हो, इनको बिजली मिलती ही नहीं है। लेकिन अभी सेंटर ने क्या डिसाइड किया कि ए बी दोनों गांव में बहुत सारा पानी देंगे, बहुत सारा। अभी ए में तो बहुत पानी, ए में तो पानी आ गया तो खुश हो जाएंगे लोग क्योंकि पानी था नहीं। लेकिन बी जिसके जो नदी के बाजू में गांव है उनको तो पानी बहुत सारा है, तो गवर्नमेंट पानी देगी तो भी इनको कुछ फ़ायदा हो रहा है नहीं, इनको तो कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा, क्योंकि इनको क्या चाहिए, इनको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। ऐसे इंडिया में बहुत सारे गांव हैं, बहुत बहुत सारे गांव हैं, किसको क्या प्रॉब्लम है, सिर्फ गांव ही क्यों, अलग-अलग सिटीज़ में भी ऐसे होता है, किसको क्या प्रॉब्लम है ये अकेले सेंट्रल गवर्नमेंट को समझ पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इसकी वजह से इन्होंने क्या किया कि इन्होंने जो पावर है वो लोकल गवर्नमेंट को दे दिया। अगर ए गांव को पावर दे दिया कि जाओ तुम पानी लाओ और बी गांव को पावर दे दिया कि ये लो पैसे तुम थोड़ा इलेक्ट्रिसिटी लाओ, तो दोनों गांव का भला ही हो जाएगा ना। So that is why decentralization is practiced. The basic idea behind decentralization is that there are number large number of problems and issues which are best settled at the local level. मैंने आपको बताया लोकल लोगों को प्रॉब्लम्स पता होती है, उनको पता होता है कि पैसे किधर खर्च करने चाहिए और किधर नहीं करने चाहिए, because they live there. Okay, पैसे खर्च होने के बाद भी they are going to live there. ठीक है, people have better knowledge of problems in their localities, क्योंकि वो लोकेलिटी में रहते हैं, रोज़ उस प्रॉब्लम के थ्रू गुजरते हैं। एक गांव में रोज़ पानी की तंगी होती है, इसलिए एक को पता है कि उनको पानी चाहिए। ठीक है, they also have better ideas on where to spend money. तो ए के पास पैसे आएंगे तो पहले क्या करेंगे, डैम्स बनाएंगे, इरिगेशन चालू कर देंगे, right. Besides, at the local level, it is possible for the people to directly participate. अभी एक गांव में समझो ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ लोग हैं, हर कोई बैठ के एक मीटिंग में, पंचायत टाइप मीटिंग में अपना अपना चीज़ बोल सकता है, लेकिन India का पॉपुलेशन जो इतना सारा है वो सब बैठ के गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट को बात नहीं कर सकता है, because India is a vast country, right. So local government is the best way to realise one important principle of democracy, namely local self government. तो हमने तीन लेवल्स पढ़े, सेंट्रल, स्टेट और local self government. Local self government में क्या आता है, जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, गांव में पंचायत होता है, सिटीज़ में या फिर ज़िला परिषद होता है, ठीक है। सिटीज़ में क्या होता है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन होता है। Okay, all of this is there in your text book. अगर आपके पास टेक्स्ट बुक नहीं है तो भी चिंता की कोई बात नहीं है, आपको ऑनलाइन पीडीएफ मिल जाएगी, पूरी की पूरी पीडीएफ है। So just one time go through the chapter, एक बार अच्छे से पूरा चैप्टर पढ़ लेना और कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। Okay, so this is our last slide. मैंने आपको बोला तीन टायर होते हैं, सेंट्रल, स्टेट और लोकल। यहाँ पे आप लोकल सेल्फ गवर्नमेंट भी लिख सकते हैं। Fine, I hope you understand this chapter. ये बहुत ज़्यादा इजी चैप्टर है, कुछ ज़्यादा कंसेप्ट्स नहीं है। एक बार अच्छे से, बहुत ज़्यादा अच्छे से finally you read the chapter and you have any doubts you can always comment and ask. ठीक है, I hope you understand. Good bye.